अस्सलाम वालेकुम and welcome to another video. आज की इस छोटी सी वीडियो में आप जानोगे कि आप अपना ज़्यादा सबमिट किया हुआ टैक्स कैसे क्लेम कर सकते हो, क्लेम करने का तरीका क्या है और कौन से ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स आपको लाजमी चाहिए होंगे। इस वीडियो से आपका फ़ायदा हो तो इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को लाजमी ऑन करें। तो चलिए पहले मिनिमम डॉक्यूमेंट्स के बारे में जान लेते हैं। मैं आपसे अपना प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस शेयर करूंगा एंड आप भी इसको फॉलो करना चाहो तो कर सकते हो। Tax Return हासिल करने के लिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स भी ज़रूरी चाहिए होते हैं जो salary, business, freelancer and non resident Pakistanis के लिए डिफरेंट है, मगर मैं आपको यहाँ सिंपल और मिनिमम रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताऊंगा। एक और बात याद रखिएगा कि आप सिर्फ पिछले तीन सालों का Tax Refund हासिल कर सकते हैं, उससे पिछले सालों का नहीं। लिहाजा जिस साल का Tax Refund बनता हो उसी साल ही क्लेम कर लें। सबसे पहले तो आपने एक एप्लीकेशन रेडी करनी है और उसको इस रिफ़ंड के साथ अटैच करना होगा। इसका फ़ायदा ये होगा कि क्योंकि जब आप रिफ़ंड लेने जाएंगे वहाँ पे तो वो आपसे दोबारा एक एप्लीकेशन लिखवाएंगे, उससे बेटर है कि आप इसको साथ ही सबमिट कर दें। एप्लीकेशन का ड्राफ्ट देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाकर इसको व्यू कर सकते हैं। नंबर टू, सैलरी पर्सन के लिए आपको अपने पूरे साल की एक सैलरी स्लिप हासिल करनी होगी जिसमें पूरे साल का टैक्स डिडक्शन लिखा होता है। किसी एक महीने की सैलरी स्लिप FBR वाले कबूल नहीं करते। नंबर थ्री, अब तीसरा पॉइंट बिजनेस, सैलरी, फ्रीलांसर और नॉन रेजिडेंट पाकिस्तानीज़ के लिए है। तीसरे नंबर पर आपने एक साल के दौरान Tax Return के जिस जिस हेड में विदहोल्डिंग टैक्स पे किया था उसका प्रूफ भी आपको साथ चाहिए होगा। अब चाहे वो बैंक ट्रांजैक्शन पर हो, आपके मोबाइल या पीटीसीएल पर, किसी प्रोडक्ट परचेजिंग पर हो, गर्ज़ ये कि किसी भी किस्म का विदहोल्डिंग टैक्स जो आपने एक साल में अपनी रिक्वायर्ड टैक्स अमाउंट से ज़्यादा पे किया है और जिसको आपने अपने सबमिट की हुई Tax Return में मेंशन भी किया था, उसकी भी एक फ़ाइल बनाकर आपने अटैच करनी है। नंबर फोर, जिस साल के लिए आप Tax Refund claim कर रहे हो उस साल की सबमिट की हुई Tax Return का एक प्रिंट भी आपने साथ में अटैच करना है। ये चार डॉक्यूमेंट्स आपने हर सूरत लाजमी सबमिट करने हैं। इसके अलावा FBR चाहे तो आपसे इसके रिलेटेड कोई दूसरे डॉक्यूमेंट्स भी मांग सकता है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आप Tax Refund claim कैसे करेंगे। तमाम डॉक्यूमेंट्स अरेंज कर लेने के बाद आपने रिफ़ंड वाला फॉर्म सबमिट करना है और इन डॉक्यूमेंट्स को उसके साथ अटैच करना है। जैसे ही आप अपना Tax Return वाला फॉर्म ओपन करेंगे तो पिछले सालों की या जो करंट ईयर जिसमें आपने वैल्यूज़ ऐड की हैं उसका जो रिफ़ंड बनता है उसके लिए आपने ये टैक्स चार्जेबल और इसके नीचे ये कंप्यूटेशन पे जाना होता है। यहाँ पे सबसे नीचे देखें तो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है ये अमाउंट सत्तावन सौ, यानी ये जो है इनका टोटल अमाउंट थी बारह लाख इनकी इनकम थी और उसके अगेंस्ट इनका तीस हज़ार रुपये का जो था वो टैक्स बनता था, मगर इन्होंने पैंतीस हज़ार सात सौ जमा करवाया है।
तो उसके अगेंस्ट तीस हज़ार के बाद ऊपर वाला जितना भी था वो सारा यहाँ पे रिफ़ंड में आ गया। अब यहाँ से आपने इस वैल्यू को नोट कर लेना है और वापस आपने अपने डैशबोर्ड पे आने के बाद ये रिफ़ंड वाले टैब में से 170 एप्लीकेशन फॉर रिफ़ंड इसको ले लेना है। मैंने इसको यहाँ पे ओपन किया हुआ ऑलरेडी। यहाँ से आके आपने पीरियड सेलेक्ट करना है, जिस पीरियड यानी जिस साल के लिए आप वो रिफ़ंड हासिल करना चाह रहे हैं। ये जो सेंटर में लाइन दी हुई है इसको यहाँ पे ख़त्म कर दें और यहाँ पे आप सिंपल लिख दें सत्तावन सौ, ठीक है। बाकी स्टेटमेंट को वैसे ही रहने दें, इसको छेड़ने की कोई ज़रूरत नहीं। अब आ जाते हैं इस अटैचमेंट वाले टैब पे, जहाँ पे हमने अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को जो है इसके साथ अटैच करना है। सिंपल ये प्लस वाले आइकन पर क्लिक करें और इसकी एक फ़ाइल आप पहले से रेडी कर लीजिए ताकि आपको यहाँ पे ज़्यादा टाइम ना गुजारना पड़े और बल्कि इजीली आप आराम से कर लें। यहाँ पे ये जो डॉक्यूमेंट्स दिए हुए हैं इनको वन बाय वन इसके साथ अटैच कर दें। मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ ताकि आपको ज़्यादा वेट ना करना पड़े। जी, तो मैंने ये चारों डॉक्यूमेंट्स जो मिनिमम रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो इसके साथ अटैच कर दिए हैं। अटैच करने के बाद आपने सिंपल इसको एक दफ़ा सेव कर लेना है और यहाँ से सबमिट कर देना है। चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जैसे आप सबमिट करेंगे तो उसके बाद का प्रोसीजर क्या होगा। ये सबमिट होते साथ ही आपको FBR की तरफ से एक लेटर आएगा या आपको लोकल FBR ऑफिसर जो होगा वो आपको कॉल करेगा कि आपने रिफ़ंड क्लेम किया है तो उसके अगेंस्ट हमें ये ये डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, आप काइंडली जमा करो। इसका एक तरीकाकार तो ये है, जैसे आप इसको सबमिट करें आप ये सारे डॉक्यूमेंट ले जाकर पहले ही वो लोकल FBR ऑफिस में जमा करवा दें, या अगर जब वो आपसे मांगे तब ले जाकर जमा करवा दें। जैसे ही आप जमा करवाएंगे तो वो इसकी स्क्रूटनी वगैरह करेंगे और हो सकता है वन मंथ या वन पॉइंट फाइव मंथ के दौरान आपका जो रिफ़ंड है वो क्लेम हो जाएगा। ये रिफ़ंड मिलेगा कहाँ पे आपको? ये रिफ़ंड मिलेगा डायरेक्ट आपको आपके बैंक अकाउंट में, क्योंकि आप सब ने अपना जो प्रोफाइल में अपना बैंक अकाउंट ऑलरेडी ऐड किया होता है। तो जैसे ये प्रोसीजर पूरा होता है वो FBR डायरेक्ट आपके बैंक में इसको क्रेडिट कर देता है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने जाना कि आप अपना Tax Refund किस तरह से हासिल कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट कौन से चाहिए होंगे और FBR वाले कितना टाइम लगाएंगे आपका Tax Refund क्रेडिट करने में। अब जाते जाते इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।